Hello friends, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे ओरियो बिस्किट से बने हुए modak की रेसिपी, जिसे हम बिना गैस जलाए सिर्फ 10 मिनट में बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। इंस्टेंट ओरियो मोदक बनाने के लिए हमने यहाँ पर 200 ग्राम ओरियो बिस्किट लिए हैं। हमने जो बिस्किट लिए हैं, सबसे पहले हम इसकी क्रीम को अलग कर लेंगे। बहुत ही आसानी से ये अलग हो जाती है। तो इस तरह हम छुरी की मदद से या तो फिर किसी स्पून की मदद से भी इसे अलग कर सकते हैं। ये देखिए, हमने यहाँ पर सारे बिस्किट की क्रीम अलग कर ली है। अब ये जो बिस्किट है, इनको हम तोड़कर मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। सारे बिस्किट को हमने तोड़कर मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे डेढ़ टेबल स्पून चीनी और इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। हमने मिक्सी जार में इसे अच्छे से ग्राइंड करके इसका पाउडर बना लिया है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा दूध ऐड करके इसका डो तैयार कर लेंगे। देखिए, हमने यहाँ पर फ्रीज का ठंडा दूध इस्तेमाल किया है। अगर आप चाहें तो बॉईल किए हुए दूध को ठंडा करने के बाद भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, इस डो को तैयार करने में हमने तीन टेबलस्पून दूध का इस्तेमाल किया है। इस डो को हम ज़्यादा हार्ड नहीं रखेंगे, हमें इसे सॉफ्ट रखना है। अब हमने बिस्किट की जो क्रीम अलग की थी, इसका इस्तेमाल करके हम modak की स्टफिंग बनाएंगे। स्टफिंग बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे चार टेबलस्पून डेसिकेटेड coconut या फिर नारियल का बुरादा, जिसे खोपरा खमन भी कहते हैं, और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। बिस्किट की क्रीम के साथ हमने डेसिकेटेड coconut को अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसी के साथ हमारी modak की स्टफिंग बनकर तैयार है। अब हम इसके modak बनाएंगे। तो modak बनाने के लिए हमने यहाँ पर मोल्ड लिया है। इस मोल्ड को हम पहले घी से अच्छी तरह ग्रीस कर लेंगे। अब हमारे बनाए हुए डो में से थोड़ा सा पोर्शन लेकर हाथ की मदद से पहले इसे अच्छा सा शेप देंगे।
और अब हम इसे ऐड करेंगे मोल्ड में। उंगली की मदद से प्रेस करते हुए हम इसे मोल्ड में अच्छे से सेट करेंगे। देखिए, हमें डो को मोल्ड के बीच वाले हिस्से में नहीं भरना, क्योंकि बीच वाले हिस्से में हमें स्टफिंग भरनी है, इसलिए हम सिर्फ मोल्ड के नीचे वाले हिस्से में और इसकी किनारियों पर ही स्टफिंग को ऐड कर रहे हैं। देखिए, उंगली की मदद से प्रेस करते हुए इसे सेट करना ज़रूरी है ताकि हमारा जो modak है वो बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हो। ये देखिए, हमने इसके बीच में जो जगह रखी है इसमें हम ऐड कर देंगे हमारी तैयार की हुई स्टफिंग। स्टफिंग को भी अच्छा सा शेप देकर इसमें ऐड करेंगे और उंगली की मदद से प्रेस करते हुए इसे अच्छे से सेट कर देंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी गैप ना रह जाए। अब हम इसे कवर कर देंगे। तो बिस्किट वाले डो का थोड़ा सा पोर्शन लेके इस तरह हम इसे उंगलियों की मदद से स्प्रेड करते हुए और प्रेस करते हुए कवर कर देंगे। अब इसे अनमोल्ड कर लेते हैं। तो मोल्ड को खोलकर हमें इस तरह इसे नीचे से पकड़कर केयरफुली मोल्ड में से बाहर निकाल लेना है। ये देखिए कितना परफेक्ट modak बनकर तैयार हुआ है। बाकी के सारे modak भी हम इसी तरह तैयार कर लेंगे। तो खाने के लिए तैयार है ओरियो मोदक। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब किए बिना और बेल आइकन दबाए बिना ना जाएं। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।